हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में vs code को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। दोस्तों, इस टॉपिक पर यूट्यूब पर भथेरे वीडियो है, लेकिन सभी वीडियो में कुछ ना कुछ कमी है। कोई वीडियो का आप देख के इंस्टॉल करोगे तो रन नहीं होगा, कोई वीडियो को देख के इंस्टॉल करोगे तो एरर आ जाएगा, भथेरे प्रॉब्लम। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप जो इंस्टॉल करोगे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम का सोल्यूशन ये वीडियो है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी दबा देना।
इसके लिए आपको क्रोम या एज खोल लेना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है vs code install. जैसे ही आप सर्च करोगे जो पहला रिजल्ट आएगा आपको इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये पूछेगा आप किसके लिए इंस्टॉल करना चाहते हो, विंडोज़, Linux या मैक। मैं विंडोज़ के लिए करना चाहता हूँ, मैं विंडोज़ पे क्लिक करता हूँ। आपको जो भी नीड है, आपका जो भी सॉफ्टवेयर है उस हिसाब से आप डाउनलोड कर लो। मैं विंडोज़ पे जैसे ही क्लिक किया ये रीडायरेक्ट कर देगा मुझे न्यू पेज पे ऑटोमेटिक। इस पेज पे आ गया और ये ऑटोमेटिक डाउनलोड में लग जाएगा vs code में आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये ऑटोमेटिक डाउनलोड में लग गया है। दोस्तों, जब तक ये डाउनलोड हो रहा है वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। जैसे ही डाउनलोड कंप्लीट हो जाता है आपको क्लिक करना show file in the folder. जैसे उस पर क्लिक करोगे ये फाइल आपके फोल्डर में जहाँ है ऑटोमेटिक वहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद आपको इस पर डबल टैप करना है। डबल टैप मतलब ओपन करना है इसको। जैसे आप इसको ओपन करोगे आपको यहाँ पे I accept पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर से आपको एक बार नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसको आपको नहीं छेड़छाड़ करना है, बस आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर से एक बार और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जितने भी चेक बॉक्स है आपको एक एक करके सबको टिक कर लेना है। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे इसका फीचर आपके सिस्टम में इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। जब तक इंस्टॉल हो रहा है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो यार और कमेंट एक ज़रूर कर देना। इंस्टॉल होने के बाद आपको फिनिश का ऑप्शन दिखेगा, आपको फिनिश पे क्लिक करना है। जैसे आप फिनिश पे क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। आपको क्लोज बटन पे क्लिक करके इसको क्लोज कर देना है। अब आपको फिर से एज या क्रोम खोल लेना है और मिंजी डब्ल्यू डाउनलोड सर्च करना है। उसके बाद जो भी पहली वेबसाइट है आपको इस पर चले जाना है और मिंजी डब्ल्यू सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको क्लिक करना show file in the folder. उसके बाद आप यहाँ पे आ जाओगे और मिंजी डब्ल्यू पे क्लिक करके इंस्टॉल पे क्लिक करना, फिर आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिक इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो जाएगा, आपको होल्ड कर लेना है। जैसे इंस्टॉल हो जाए आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दोगे ये आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन शो कर देगा। उसके बाद आपको एक एक करके सब पे मार्क कर देना है। जितने भी यहाँ पे ऑप्शन है सबको एक एक करके मार्क कर दो। जैसे चेक बॉक्स पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा मार्क फॉर इंस्टॉलेशन, आपको उस पर क्लिक करके एक एक करके सबको कर देना है। उसके बाद आपको इंस्टॉलेशन का ऑप्शन में चले जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन है अप्लाई चेंजेस पे, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक बार और अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे ये इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो जाएगा। आपको थोड़ी देर होल्ड कर लेना है यहाँ पे जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है। आप एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में डाल ही दो। जैसे इंस्टॉलिंग कंप्लीट हो जाए आप इस पेज पे ऑटोमेटिक आ जाओ। यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं, बस ऊपर एक चेक बॉक्स है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दो, जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा ऑटोमेटिक आप इससे बाहर आ जाओगे। ये बस ये चेक बॉक्स का क्लिक करने का यह फ़ायदा है। उसके बाद यहाँ से आप इसको क्लोज कर दो। उसके बाद सारे को क्लोज करके होम पेज पर चले जाओ।
होम पेज पे आ जाने के बाद अब आपको क्लिक करना है दिस पीसी के ऑप्शन पे, जो आपके कंप्यूटर का दिस पीसी है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है लोकल डिस्क सी में, क्योंकि सब सी में जाता है। उसके बाद आपको मिंजी डब्लू पे क्लिक करना है। मिंजी डब्लू पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है बिन पे। बिन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर देखो, सबसे ऊपर एक यूआरएल है, जैसे कि बिन के बगल में आप क्लिक करो थोड़ा स्पेस में एक यूआरएल मिल जाएगा। अब आपको क्लिक करना है अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस सी, ताकि ये कॉपी हो जाए। जैसे ये कॉपी हो जाए अब इसको काट दो। अब आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च करना है एडिट सिस्टम इन्वायरमेंट वेरिएबल, और इस पर क्लिक करके इसको ओपन करो। जैसे ये ओपन हो जाता है आपको क्लिक करना है इन्वायरमेंट वेरिएबल पर। यहाँ पर देखो एक है यूज़र वेरिएबल, एक सिस्टम वेरिएबल। सिस्टम वेरिएबल में एक पाथ का ऑप्शन, आपको पाथ पे क्लिक करना है। अब आपको क्लिक करना है एडिट का ऑप्शन पे। एक एडिट का ऑप्शन, आपको एडिट का ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ पे आपको राइट साइड में एक न्यू का ऑप्शन, आपको न्यू पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस भी दबा देना है ताकि पेस्ट हो जाए जो कि आपने कॉपी किया था। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे ओके का ऑप्शन है, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फिर से एक बार ओके पे क्लिक कर देना है। जब इतना आप काम कर दो आपका काम हो गया ख़त्म। अब आपको ओपन करना है vs code application को। इसको ओपन कर लो। जैसे ही ओपन करोगे इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। ओपन हो जाने के बाद आपको थीम वगैरह चूज करना है, जैसा आपको थीम अच्छा लगे आप रख सकते हो। यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी दो एक्सटेंशन डाउनलोड करना। इसके लिए आपको लेफ्ट साइड में बहुत सारे टूल्स देखेंगे, आपको एक्सटेंशन वाले टूल्स पे क्लिक करके यहाँ पे सर्च करना है सी सी प्लस प्लस एक्सटेंशन। आपको ये सर्च कर लेना है, जो पहली एक्सटेंशन है इसको इंस्टॉल करना है। इस पर क्लिक करके इंस्टॉल पे क्लिक करो, ये इंस्टॉल हो जाएगा। एक तो ये है, दूसरा आपको सर्च करना है कोड रनर। आपको कोड रनर लिख के सर्च कर लेना है और जो भी कोड रनर का एक्सटेंशन है पहले उस पर क्लिक करके यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है, इंस्टॉल हो जाएगा। अब आपका काम हो गया है ख़त्म। अब यहाँ पे आपको मैं एक कोड लिख के उसको रन करके दिखाता हूँ कि रन होता है या नहीं। तो न्यू फाइल बना लेते हैं, इसको काट के हटाते हैं, न्यू फाइल पे क्लिक करते हैं और इसको नाम डाल देते हैं, कुछ नाम डाल देते क्या, ट्राई डॉट सी। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ ट्राई डॉट सी क्योंकि मैं सी लैंग्वेज में कोडिंग करने वाला हूँ। यहाँ पर डाल के इसको सेव कर देता हूँ। जैसे डाल के इंटर मारोगे ये सेव करने के लिए बोलेगा, आपको सेव कर देना है। यहाँ पर आ जाओगे, ऑटोमेटिक जो नाम लिखा वो आ जाएगा। आपको बस क्रिएट फाइल पे क्लिक कर देना, आपको फाइल चेंज वगैरह नहीं करना, क्रिएट फाइल पे क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक कर दोगे ये सेव हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कोडिंग करना है, स्टार्ट करना है। मैं यहाँ पे अब लिखना स्टार्ट करता हूँ अपना कोड जो कि है हेलो दोस्तों। तो मैं लिख देता हूँ सी लैंग्वेज में कोड हेलो दोस्तों का। उसके बाद मैं आपको इसको रन करके भी दिखाऊंगा। उसके बाद देखो कि ये रन होता है या नहीं। जैसे जैसे मैंने स्टेप बताया आप यूज करोगे तो आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी कोई भी कोड रन करने में वगैरह में। जैसे कोडिंग हो गया, अब आपको मैं बताता हूँ रन करने के लिए। रन करने के लिए आपको यहाँ पर चले जाना है और उसके बाद उस पर क्लिक करके यहाँ पे एक रन कोड का ऑप्शन आ जाएगा, आपको रन कोड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप रन कोड पे क्लिक करोगे, ये देखो यहाँ पे एक एरर आ रहा है। इस एरर को बताते हैं कैसे सॉल्व किया जाता है। बहुत कुछ नहीं है, बस आपको अपने कीबोर्ड में एक चीज़ टाइप करना है, उसका नाम है कंट्रोल प्लस एस, क्योंकि ये कोड अभी सेव नहीं हुआ, फाइल सेव हुआ, कोड सेव नहीं हुआ। कंट्रोल एस जैसे ही दबा दिया, काम खत्म। अब मैं फिर से इस पर क्लिक करता हूँ और रन कोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। रन कोड का ऑप्शन आ गया, इस पर क्लिक किया, ये देखो हेलो दोस्तों। तो इसी तरह से आप vs code को अपने सिस्टम में डाउनलोड कर सकते हो।
दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।